हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी BDO के बारे में। एक BDO ऑफिसर वह होता है जिसे अपने क्षेत्र या खंड का विकास अधिकारी भी कहा जाता है और उसकी यह जिम्मेदारी होती है कि उसे अपने क्षेत्र के हर विकास कार्यों पर कड़ी नज़र रखनी होती है। सरकार द्वारा जारी किए गए विकास के हर कार्य को करवाने की भी जिम्मेदारी इनकी होती है और आप इनका महत्व इसी बात से समझ सकते हैं कि इनके अनुमति के बिना इनके क्षेत्र में कोई भी विकास का काम नहीं होता। BDO का फुल फॉर्म। BDO का फुल फॉर्म होता है ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। BDO के लिए योग्यता। BDO ऑफिसर बनने के लिए सबसे पहले बारहवीं कक्षा किसी भी स्ट्रीम में उत्तीर्ण करें। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में ग्रेजुएशन पास हो, ग्रेजुएशन डिग्री अनिवार्य है। ग्रेजुएशन के बिना आप BDO ऑफिसर नहीं बन सकते हैं। BDO ऑफिसर के लिए आयु सीमा क्या होती है? खंड विकास अधिकारी बनने के लिए आपकी न्यूनतम आयु 21 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु 40 वर्ष होनी चाहिए। अगर आप आरक्षित श्रेणी के अंतर्गत आते हैं तो आपको आयु में विशेष छूट दी जाती है। यदि आप ओबीसी श्रेणी में आते हैं तो आपको एक्स्ट्रा तीन साल की छूट मिलती है। ओबीसी श्रेणी का छात्र 21 वर्ष से लेकर 43 वर्ष तक BDO का एग्जाम दे सकता है। यदि आप एसटी या एससी श्रेणी में आते हैं तो आप 21 से 45 वर्ष तक इस पद के लिए योग्य होंगे। BDO ऑफिसर का कार्य। BDO ऑफिसर का मुख्य काम होता है कि अथॉरिटी और दूसरे अधिकारियों द्वारा स्वीकृत की गई योजनाओं को सही से किया जा रहा है या नहीं, इसकी जांच पड़ताल करना। BDO पंचायत समिति फंड से पैसा ग्राम पंचायतों के लिए देते हैं और सुनिश्चित करते हैं कि किस ग्राम पंचायत को कितना बजट दिया जाएगा। पंचायत समिति के द्वारा दिए गए सभी दस्तावेज और लेटर को चेक करके उस पर साइन करने का काम भी BDO का ही करता है। BDO ऑफिसर को अगर लगता है कि किसी पंचायत समिति ने पैसों का दुरुपयोग किया है तो BDO कई सख्त कार्रवाई करने में सक्षम होता है। BDO ग्राम पंचायतों में होने वाले विभिन्न कार्यों को देखता है कि वो निश्चित समय सीमा के अंदर हो रहे हैं या नहीं। BDO पद के लिए सिलेक्शन प्रोसेस। खंड विकास अधिकारी के पद का चयन रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के माध्यम से किया जाता है। लिखित परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद ही आवेदक को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाता है। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।